प्यारे बच्चों, नमस्कार। एक बार फिर से आपका हिंदी की क्लास में स्वागत है। उम्मीद है कि आप सभी बच्चे अपने घर पे अच्छे से होंगे। हमने हिंदी विषय में बेटा अपनी भाषा अभ्यास की किताब में से ए मात्रा का अभ्यास कार्य शुरू किया हुआ था, तो आज हम उसी कार्य को कंटिन्यू करेंगे। तो अपनी भाषा अभ्यास की किताब में से पेज नंबर उनतालीस खोलिए। हाँ जी बेटा, ये है पेज नंबर उनतालीस। सबसे पहले इसके ऊपर आप आज की डेट लिखेंगे। पेज नंबर अठतीस तक हम पहले ही काम पूरा कर चुके हैं, तो चलिए हम इसको शुरू करते हैं। हेडिंग देखिए, सही मात्रा वाले शब्द पर घेरा लगाइए। नीचे बेटा आपको दो दो ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से एक गलत है और एक सही है। हमने सही मात्रा वाले शब्द पर घेरा लगाना है। सबसे पहले देखिए, गैस या फिर गैस। शब्द होता है बेटा गैस, मतलब कि ए की मात्रा, तो ये शब्द सही था, इसके ऊपर आपको घेरा लगाकर दिया हुआ है। आगे देखिए बेटा, ऐनक या फिर एनक। शब्द होता है सही बेटा ऐनक, मतलब कि ए की साउंड आती है। तो हम क्या करेंगे, पहले शब्द के ऊपर घेरा लगाएंगे, ये वाला शब्द हमारा सही है। ठीक है बेटा, ये जब तक आप बेटा शब्दों को बोलकर नहीं देखोगे सही मात्रा लगाकर, तब तक आपको नहीं पता चलेगा कि कौन सा शब्द सही है। तो आप ज्यादा से ज्यादा मात्रा वाले शब्दों को बोलकर उनकी प्रैक्टिस करें, किया करो बेटा। आगे देखिए शब्द है हमारा, पहले लिखा हुआ बेटा तैयार और दूसरा है तैयार। ठीक है, शब्द कौन सा सही है? तैयार शब्द होता, होता है बेटा, तैयार नहीं होता। तो हमारा दूसरा ऑप्शन राइट है, तो हम इसके ऊपर घेरा लगा देंगे। उसके बाद देखिए चिड़िया या फिर चिड़िया। शब्द होता है बेटा चिड़िया, चिड़िया नहीं होता, मतलब ड के आगे बेटा छोटी की मात्रा आती है, बड़ी नहीं आती। तो पहला ऑप्शन रॉन्ग है और दूसरा ऑप्शन राइट है, तो हम इसके ऊपर लगाएंगे घेरा। उसके बाद है बेटा अखबार, अखबार या फिर आखबार। शब्द होता है बेटा सही अखबार, आखबार नहीं होता, तो इसमें हमारा पहले वाला सही है, इसके ऊपर घेरा लगाएंगे। आगे देखिए डाकिया या फिर डाकिया, यहाँ पर बेटा क को बड़ी ई है, यहाँ पर क को छोटी है। जो शब्द होता है बेटा वो होता है डाकिया, मतलब कि क को छोटी ई मात्रा वाला, तो इट मीन्स फर्स्ट वाला ऑप्शन हमारा राइट है, सेकंड वाला रॉन्ग है। आगे देखिए बेटा इसको पढ़िए, मैदान, मैदान या फिर मैदान। शब्द होता है बेटा मैदान, जैसे कि खेल का मैदान। ओके, तो शब्द कौन सा सही हुआ हमारा? दूसरा, क्योंकि शब्द होता है मैदान होता है, मैदान नहीं होता। आगे देखिए चेहरा या फिर चेहरा। चेहरा शब्द नहीं होता बेटा, शब्द होता है चेहरा, मतलब कि च को एक ही मात्रा आएगी। तो यहां पर हम करेंगे फर्स्ट ऑप्शन पर।
आगे देखिए बेटा, भेड़िया या फिर भेड़िया। शब्द सही होता है बेटा, भेड़िया, ये एक जानवर होता है बेटा जो कि जंगल में रहता है तो भेड़िया नहीं होता, शब्द होता है भेड़िया। ओके तो दूसरा ऑप्शन राइट। नेक्स्ट है बेटा, बैलगाड़ी या फिर बेलगाड़ी। शब्द क्या होता है बेटा? बैलगाड़ी। ये हमारा आया भी था, हमने किया भी था पहले, कल भी आया था हमारा भाषा अभ्यास में, ठीक है? तो क्या शब्द आएगा बेटा? ब को ए मात्रा वाला, बैलगाड़ी। ओके, बेलगाड़ी नहीं होता। आगे देखिए अगला हेडिंग, ए मात्रा लगाकर नए शब्द लिखिए। यहाँ पर बेटा आपको शब्द दिए गए हैं, इन पर आपने मात्रा लगानी है ए की, ठीक है? देखिए इसको, क सा, कसा। जब हमने क के ऊपर ए की मात्रा लगा दी तो बेटा वो क्या बन गया? कैसा, ठीक है? कसा शब्द नहीं होता, स शब्द होता है कैसा। इसी तरह बेटा आपने बाकी सारी लाइन कंप्लीट करनी है अपनी। देखिए अगला शब्द, मना। ए की मात्रा लगाएँगे म के ऊपर तो वो क्या बन जाएगा बेटा? मैना। तो देखिए हम इसको कैसे लिखेंगे, म, म को ए की मात्रा ना, ना आपने सेम लिखना है बेटा, मैना। और एक बात का ध्यान रखना बेटा, मैंने व्हाट्सएप ग्रुप में कुछ बच्चों को ऑब्जर्व किया कि वो बेटा ए की मात्रा सही नहीं डाल रहे। जब आपने बेटा ए की मात्रा डालनी है तो इसकी दोनों लाइंस आपने एक जगह पर लाकर ही जोड़नी है। कुछ बच्चे क्या कर रहे हैं, जैसे वो मात्रा डाल रहे हैं ना, तो एक यहाँ पर डाल रहे हैं, एक यहाँ पर डाल रहे हैं, मतलब अलग अलग जगह पर उनको जोड़ रहे हैं। ऐसे नहीं करना बेटा, दिस इज रॉन्ग. ये रॉन्ग तरीका है आपका मात्रा डालने का। आपने दोनों मात्राओं को नीचे एक पॉइंट पर लाकर ही जोड़ना है और वो पॉइंट होता है अक्षर की डंडी। जैसे ये म है, इसकी डंडी ये है बेटा, तो इसके ऊपर लाकर आप दोनों मात्राओं को एक जगह पर लाकर ही जोड़ेंगे, एक पॉइंट पर ही जोड़ेंगे, अलग अलग नहीं डालनी है आपने। ओके, इस बात का आपने ध्यान रखना है। तो इसी तरह से बेटा बाकी शब्दों को पूरा करेंगे, जैसे कि थला, इसका बन जाएगा थैला, पसा, पैसा, मला, मैला, जैसा, जैसा। इसी तरह बेटा दूसरी लाइन है आपकी, देखिए हरान, हरान। अब ह के ऊपर ए की मात्रा लगी तो वो क्या बन गया? है रा न, हैरान। ओके, इसी तरह बेटा ये आपके बाकी के शब्द हैं, इनको आप आसानी से पूरा कर सकते हैं। अब देखिए इसका नेक्स्ट पेज। हाँ जी, नेक्स्ट पेज पर आपका बेटा हेडिंग है समान लय वाले शब्द लिखिए। अब आपको समान लय वाले शब्द बेटा अब अच्छे से आपको ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा कि समान लय वाले शब्द कौन से होते हैं। वह शब्द जिन शब्दों के अंत में समान ध्वनि होती है, अर्थात जिनके अंत में समान आवाज आती है बट उनका आगे वाला अक्षर भिन्न होता है, अलग होता है। ओके, अब देखिए यहाँ पर हमारे पास शब्द है सैर। अब आपने इसके दो समान लय वाले शब्द बताने हैं, ठीक है। तो देखिए क्या बन जाएगा, सैर, तैर, क्योंकि तैर शब्द होता है बेटा, तैर का मतलब तैरना, तैर, और दूसरा क्या बन जाएगा इसका, पैर। पैर एक शरीर के अंग का नाम है बेटा, ठीक है। तो सैर, तैर, पैर। देखो इसके पीछे बेटा र साउंड आ रही थी तो यहाँ पर भी आ गई र साउंड, तो यहाँ पर भी र, बट इनका आगे वाला अक्षर डिफरेंट है। आगे देखिए बेटा शब्द गैया, तो गैया का क्या बन जाएगा बेटा, नैया, भैया।
ओके बेटा तो ये बन गए हमारे गैया, नैया, भैया, मैया भी बन सकता है इसका, कन्हैया भी बन सकता है। ओके, आगे देखिए बेटा, हैरान हैरान। इसका शब्द क्या बनाएँगे बेटा, समान वाले शब्द? मैदान, शैतान। देखिए, मैं, दा, न, मैदान, शैतान। श को ए, ता, न, शैतान, हैरान, मैदान, शैतान। ओके, आगे देखिए, फैला। फैला का क्या बन जाएगा बेटा? थैला। लिखिए, एक तो शब्द हम लिखेंगे थैला। दूसरा शब्द बेटा क्या बन जाएगा? मैला। देखिए, मैं मतलब कि म को ए की मात्रा, ला, मैला। तो फैला, थैला, मैला, तीनों समान वाले शब्द हो गए। आगे देखिए, कैसा कैसा कैसा, पैसा, जैसा। तो एक आप तो आप इसका बनाएँगे शब्द पैसा, और दूसरा क्या बन जाएगा बेटा? जैसा। ज को ए, स को आ। तो देखिए, कैसा, पैसा, जैसा। ओके, ये थे हमारे बेटा समान वाले शब्द जिनके हमने दो दो शब्द और लिखने थे। अगला हेडिंग देखिए, वाक्य मिलाइए और फिर उन्हें लिखिए। यहाँ पर बेटा दोनों साइड पर आपको वाक्य दिए गए हैं, लेकिन ये वाक्य अधूरे हैं, आपने इनकी मैचिंग करके इनको पूरा करना है और जब एक वाक्य पूरा हो गया फिर आपने इसको नीचे लिखना है। देखिए, एक आपको इसमें करके दिया भी हुआ है, उसने पैदल चलकर। पहले हम बेटा ये सारे वाक्य रीड करेंगे। बैल हरी घास, गाय दूध, शैतान लड़के की। दूसरी साइड देखिए, चर रहा है, सैर की, खूब पिटाई हुई, देती है। ओके, अब देखिए इसको, उसने पैदल चलकर, उसने पैदल चलकर क्या किया बेटा? सैर की। तो ये वाक्य को यहाँ पर दूसरे वाक्य के साथ हमने मैच कर दिया, तो ये वाक्य पूरा हो गया, उसने पैदल चलकर सैर की। तो ये सारा वाक्य फिर यहाँ पर लिखा गया। देखो, उसने पैदल चलकर सैर की, ये एक वाक्य बेटा आपको करके दिया गया है, इसकी मैचिंग भी की हुई है और इसको लिखकर भी दिया है, तो आपने इसको दोबारा से नहीं लिखना। अब दूसरा देखिए, बैल हरी घास, ये देखिए यहाँ पर है बेटा बैल हरी घास, वो हरी घास क्या कर रहा है बेटा? चर रहा है। तो क्या किसके साथ मैचिंग करेंगे? बैल हरी घास चर रहा है। ओके, जब ये पूरा हो गया वाक्य, आप इसकी मैचिंग कर देंगे, फिर आप ये सारा वाक्य बेटा आपने यहाँ पर नंबर ख पर लिखना है। आगे देखिए बेटा, गाय दूध, गाय दूध देती है, तो इस वाक्य की मैचिंग इसके साथ, आप इसकी इसके साथ मैचिंग कर देंगे और फिर ये सारा वाक्य आपने यहाँ पर नंबर ग पर लिखना है। शैतान लड़के की खूब पिटाई हुई, इसकी मैचिंग इस वाक्य के साथ, और फिर आप ये सारा वाक्य लिखेंगे नंबर घ पर। सुंदर सुंदर राइटिंग में लिखना है बेटा। और एक बात बेटा, हिंदी का काम जितना आप बोलकर करेंगे, पढ़कर करेंगे, उतनी हिंदी आपको जल्दी समझ में आएगी, इसके शब्द आपको जल्दी समझ में आएंगे। तो कोशिश किया करो बेटा, ज्यादा से ज्यादा आप रीडिंग किया करो। भाषा अभ्यास का भी आप जो भी काम करते हो, सबसे पहले उसको एक बार रीड किया करो, उसके बाद आपने उसका रिटर्न काम करना है। जैसे ये मैचिंग है, पहले आप इसके सारे वाक्य एक बार रीड करेंगे, ठीक है, उसके बाद फिर आप उसकी मैचिंग करेंगे, फिर उसको यहाँ पर लिखेंगे। और लिखने में किसी भी बच्चे की राइटिंग गंदी नहीं होनी चाहिए, सुंदर सुंदर राइटिंग में लिखना है, बहुत ही अच्छा अच्छा। ओके बेटा, और नीट एंड क्लीन काम करना है, बिल्कुल भी गंदा गंदा काम नहीं करना। तो आज के लिए इतना ही बेटा आपका हिंदी में। आप पेज नंबर 39 और पेज नंबर 49 अपनी भाषा अभ्यास की बुक पर कंप्लीट करेंगे। ओके बेटा, धन्यवाद।